हेलो एवरीवन, जय शिव शंभू, नमस्कार। तो दोस्तों हमारी जो सीरीज़ चल रही थी small account को ग्रो करने की, उसका कल गाइस एक महीना पूरा हो गया था। तो आज उसका आपको दिखाएंगे profit and loss का स्टेटमेंट। तो गाइस देख लीजिए आप स्टार्ट करने से पहले ये हमारा अकाउंट है एंड इसमें अगर आप देखेंगे ten thousand twenty one rupees अभी हमारे अकाउंट के अंदर हैं। अगर आप देखेंगे limit at the start of the day, तो मतलब टुडे हमने जब स्टार्ट किया है तो ten thousand twenty one rupees हमारे अकाउंट में हैं, ठीक है ना। तो गाइस यहाँ पे आपको पता है कि इसमें से हम विड्रॉ वगैरह करते रहते हैं, तो हमने विड्रॉल कर लिया है अमाउंट, तो अभी इतना रुपीज़ हमारे अकाउंट में। चलो अभी आपको दिखाते हैं इसका profit and loss का स्टेटमेंट। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखो यहाँ जाएंगे हम, ओके, अपना profit and loss के लिए, और यहाँ पे हमें क्या करना है, एक आता है इसमें verify profit and loss, okay, Fyers में गाइस ये, ठीक है। तो इस पे चलेंगे और इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे गाइस हमें कस्टम करनी है डेट अपनी, और हम चलेंगे फिफ्टीन फेब से फिफ्टीन मार्च तक। तो गाइस यहाँ पे हम एफ एन ओ पे क्लिक करेंगे और अगर आप देखोगे इसका स्टेटमेंट, ठीक है, कितना दिखा रहा है, eleven thousand four hundred sixty five rupees. और हमारा जो अकाउंट है ये कितने का है, टेन थाउजेंड से हमने इसको शुरू किया था फिफ्टीन फेब को, ओके, आपके सामने दिखाया था फिफ्टीन फेब गाइस। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, eleven thousand four hundred sixty five, मतलब वन हंड्रेड फोर्टीन परसेंट से ज़्यादा प्रॉफिट गाइस। इस मंथ का जो हमारा प्रॉफिट हुआ है वन हंड्रेड, ऑलमोस्ट one hundred fourteen percent profit हमने इसमें किया है, ठीक है। बट गाइस देखो इस वीडियो को हम यहाँ पर भी रोक सकते हैं, ठीक है, कि हमारा प्रॉफिट कितना हुआ है वन हंड्रेड फोर्टीन परसेंट, ओके, और वाह वाह हो जाएगी कि अच्छा एक सौ चौदह परसेंट का प्रॉफिट निकाल दिया दस हज़ार की कैपिटल से, वो भी, ओके। बट गाइस आपको एक रियलिटी बताएंगे, ये क्या है हमारा, अगर आप देखेंगे realise profit and loss statement है। हमें आपको क्या दिखाना है, नेट profit and loss, ठीक है, तब इसमें आपको कहानी समझ आएगी। नेट profit and loss का मतलब दोस्तों यहाँ पे क्या है, अभी इसमें से ब्रोकरेज वगैरह नहीं डिडक्ट हुई है, ओके। टोटल हमने जो इसमें अर्न किया है इस मंथ वो दिखा रहा है, ये एक्चुअल में हमने अर्न किया है। बट गाइस इसमें से क्या होता है, ब्रोकरेज भी कटती है ना, कुछ चार्जेस भी कटते हैं, टैक्सेस वगैरह, वो आपको दिखाएंगे। तो उसके लिए करना है हमें रिपोर्ट पे जाना है, global profit and loss statement पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम ऑल पे क्लिक करेंगे, सेगमेंट डेरिवेटिव, ओके, और यहाँ पर रेंज सेलेक्ट करेंगे ट्वेंटी थ्री, और ये अपना मंथ हो गया फेब, और फिफ्टीन फेब से हमने सीरीज शुरू की थी और ये फिफ्टीन मार्च हो गया, ओके। सबमिट करेंगे। अब यहाँ पे जो profit and loss दिखाएगा गाइस वो हमारा नेट प्रॉफिट है, ठीक है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे ग्रॉस profit and loss कितना दिखा रहा है, eleven thousand four hundred sixty five, लेकिन नेट profit and loss कितना दिखा रहा है, five thousand five hundred thirty seven guys. ये एक्चुअल अमाउंट है जो हमारे अकाउंट में आया है, ओके। बाकी कहाँ गया, बाकी गया गाइस एक्सपेंसेस में, जो भी हमारे ब्रोकरेज चार्जेस हैं, सेबी के चार्जेस हैं, सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन चार्जेस हैं, ओके, स्टैम्प ड्यूटी है गाइस, ठीक है, एक्सचेंज टर्नओवर चार्जेस है, ये सारे टोटल एक्सपेंसेस मिला के गाइस कितना Five thousand nine hundred twenty seven rupees. अगर आप देखोगे हमने जितना इसमें प्रॉफिट किया है उसमें से मैक्सिमम अमाउंट हमारा एक्सपेंसेस में चला गया है, ठीक है। Five thousand nine hundred rupees expenses में गए और फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमारे अकाउंट में आए हैं, ठीक है। तब भी गाइस अगर आप देखोगे टेन थाउजेंड रुपीज़ का, तो हमने ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट का प्रॉफिट निकाला है इस month, which is also good. इसमें भी कोई बुराई नहीं है। अगर fifty five percent profit guys monthly निकालते हो तो आप लगा लो आपका ईयरली कितना प्रॉफिट हो गया, ठीक है। बहुत ज़्यादा मत लगाओ, ईयरली लगा लो आप, आपका प्रॉफिट गाइस हंड्रेड परसेंट भी आप अगर निकाल पा रहे हो, ये भी बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो अभी आपको बताएंगे गाइस इसमें आप कैसे अपने अकाउंट को ग्रो कर सकते हो, ठीक है। उससे पहले दोस्तों आपको दिखाएंगे हमने कितने दिन यहाँ पे लॉस किया है, कितने दिन प्रॉफिट किया है। तो हम अपने चैनल पर आ जाएंगे, ओके, और यहाँ पे हम दिखाएंगे आपको, फ़िल्टर लगाएंगे और टाइटल, और यहाँ पे गाइस हम मार्क करेंगे trading रिज़ल्ट की वीडियोस जितनी भी थी हमारी, trading रिज़ल्ट की वीडियोस हम अप्लाई करेंगे। एंड यहाँ देखो गाइस आपको trading रिजल्ट की ये वीडियोस हमारी देखोगे तो आप पंद्रह फेब, ठीक है, फिफ्टीन फेब से गाइस देखो यहाँ पे हमने अपलोड करना वीडियो को शुरू किया था फिफ्टीन फेब से। अगर आप यहाँ देखेंगे तो प्रॉफिट देखो यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। यहाँ पे हमें लॉस हुआ है नाइन हंड्रेड रुपीज़ का, यहाँ दूसरे दिन लॉस हुआ है एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का, और एक लॉस ये है गाइस हमारा यहाँ पे थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। और इसके अलावा गाइस एक दिन हमने वीडियो अपलोड नहीं की थी, उस दिन भी हमें लॉस हुआ था। टोटल फोर डेज़ गाइस हमें लॉस हुआ है, और हमने टोटल जो ट्रेडिंग की है वो की है नाइनटीन डेज़, ठीक है। नाइनटीन डेज़ में से फोर डेज़ हमें लॉस हुआ है और बाकी के बाकी दिन गाइस हमें प्रॉफिट हुआ है। अब देखो अगर आपको अपना अकाउंट भी ग्रो करना है गाइस तो टिप क्या है आपके लिए, ठीक है, टिप क्या रहेगी आपके लिए वो देखो आप। तो आपके लिए टिप जो है वो मेन ये रहेगी, अगर आप हमारा अकाउंट देखेंगे यहाँ पे और इसके प्रॉफिट देखेंगे तो कितना प्रॉफिट हुआ है, फाइव हंड्रेड रुपीज़। यहाँ देखो five hundred rupees, five hundred rupees, loss nine hundred rupees का, नाइन हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट, सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट, ठीक है। अगर आप और देखेंगे और हम ऊपर चलेंगे यहाँ पे तो सारे प्रॉफिट देखो कितने, एट हंड्रेड फिफ्टी का लॉस हुआ, फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड का प्रॉफिट, सेवन फोर्टी का प्रॉफिट, एट सिक्सटी का प्रॉफिट, फोर हंड्रेड का प्रॉफिट, एट हंड्रेड का प्रॉफिट, ठीक है। सारी बात है दोस्तों सेटिस्फेक्शन की, आपको क्या होना है, सेटिस्फाई होना है गाइस आपको, ठीक है ना। कैसे वो भी आपको बताएंगे। थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का loss, five fifty profit, eight rupees, eight hundred rupees का प्रॉफिट, नाइन फिफ्टी का प्रॉफिट। अगर आप देखोगे गाइस ये वन थाउजेंड के आसपास हमारे ऑलमोस्ट प्रॉफिट चलते थे। अब यहाँ पे दिक्कत क्या होती है, मोस्टली ट्रेडर्स का लॉस क्यों होता है, वो इसलिए होता है क्योंकि वो गाइस टेन थाउजेंड कैपिटल लगाया, ठीक है, टेन थाउजेंड कैपिटल लगाया, और टेन थाउजेंड कैपिटल लगाने के बाद सोचते क्या है कि इससे पाँच हज़ार रुपये कमा लें, ठीक है, बस यही दिक्कत है। आपको गाइस एक टिप देते हैं आज जो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। आपको क्या करना है, देखो देखो कितने का भी आपका अकाउंट है, दस हज़ार का, बीस हज़ार का या फिर एक लाख का, आपको क्या करना है, आपने जो कैपिटल यूज़ किया है ट्रेड करने के लिए, ठीक है, उसका गाइस आपको प्रॉफिट हो या लॉस हो, उसका आपको परसेंटेज में कैलकुलेट करना है बस। अगर आपने ये चीज़ सीख ली तो आप गाइस अपना अकाउंट हंड्रेड परसेंट ग्रो कर पाओगे, ठीक है। According to our experience hundred percent. आप क्या करते हो, आप गाइस रुपीस में काउंट करते हो। अब पाँच सौ रुपये अगर कोई कमाता है गाइस, ठीक है, आपको कम है पाँच सौ रुपये, तो इसको क्या कहते हैं, अरे यार पाँच सौ रुपये कम है, तो हम क्या करते हैं, इसको बढ़ाने के लिए ज़बरदस्ती ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। वहाँ पे होती है हमारी ओवर ट्रेडिंग, और फिर ये पाँच सौ भी चले जाते हैं, फिर हम जाते हैं लॉस में गाइस। तो आपको सेटिस्फाई होना है गाइस, आप परसेंटेज में काउंट करना शुरू करो, फाइव परसेंट प्रॉफिट हुआ, सिक्स परसेंट प्रॉफिट हुआ गाइस, टेन परसेंट प्रॉफिट हुआ, ये आपको अंदरूनी खुशी देगा, ठीक है, सेटिस्फेक्शन देगा गाइस आपको ये। अगर आप परसेंटेज में कैलकुलेट करना शुरू करोगे, आप देखना आपकी ट्रेडिंग गाइस मेंटली आपको कितना सेटिस्फेक्शन मिलेगा, तब आपका अकाउंट ग्रो होगा, ठीक है। तो गाइस ये आपको टिप है एक, और इसको आप फॉलो करो, डेफिनेटली गाइस आपका अकाउंट भी ग्रो होगा, ठीक है। तो वी होप गाइस आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी होगी। अगर गाइस आप चाहते हैं ये सीरीज़ कंटिन्यू रहे तो इस वीडियो को आपको शेयर करना है, कमेंट करना है इस वीडियो पे, तभी हमें पता चलेगा आपको अच्छा लगा भी है या नहीं लगा ये सीरीज़, ओके। और गाइस इस वीडियो पे लाइक रखते हैं हंड्रेड लाइक्स, अगर हंड्रेड लाइक्स हो जाते हैं आप कमेंट करेंगे तो गाइस इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं चलो अपनी नेक्स्ट लाइव सेशन में। आपको बता दें हम बार ग्यारह से और दो बजे तक लाइव भी रहते हैं, तो आप हमें वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम and thank you for watching.